इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा अज़रत की हाजरी बेल गाम में नहीं भी थी ये पहली मरतबा कारी साहब को कारी साहब बेल गाम की की दावत मिली है और उन्हें कबोल भी किया और अलहमदो लिल्ला हमारे दर्मियान वो मौजूद हुआ चाहते हैं कारी साहब जो जब जवानों के बारे में बोलते हैं तो जवान उसको बड़े शुट से सुंते हैं लेते हैं अमल करते हैं तारी साहब को अल्ह ताला ने जो मलकात अता फर्माएं उन्में खतीबान अंदाज और फिर जब वो बात करते हैं और फिर मगर्बी तेख्जीम की खिलाब बुलते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि वो पूरी इमानी खेरत के साथ बात कर लगता है बाद लोगों को वाइजान अंदाज लगता है मगर हकीकत के साथ अगर देखा जाए तो आप जब मगर्बी तेख्जीम की खिलाब बुलते हैं तो ये पूरी इमानी खेरत के साथ बुलते हैं ये कोई मामुली बात नहीं आज में जो इसलाम और इसलामी तेख्जीम हासिल है वो इसलामी तेख्जीम की हम सब को गदर की जबरत पर रास्ता दे दें तो हजब कारी सहाब हमारे दरमयान अभी तश्रीफ ला रहे हैं तो मैं इदर उदर जो अभाब अभी भी खड़े हैं मैं उनसे गुजारिश करता हूँ वो करीब आएं, करीब होगर मैठें, करीब से उलमा को देखें लावालों को जितना हम करीब से देखेंगे हमारी महबद भी बढ़ेगी लावालों के साथ और लावालों से महबबद नाज़वान, बुड़े, समाच के जिम्मेदार इन तमाम बातों को तवज़ से सुने और अकीदत औ महबद से सुने और अमल के इरादा करें और जिंदगी बदलने के इरादा करें हम पूरा इस्तवाल करते हैं अधरिकारी साहब का कि जिनों ने दावत को कबूल फर्माई और बेलगाम शहर अतराफ बेलगाम के लिए मौका नसीब किया आपकी आमत पर हम अहलन वसलन मरहबा फर्माते हैं और यह गुजारिश करते हैं कि हमारे नوجवानों समाच के जिम्मेदारों से आप खुल कर पेगाम दें बात फर्माई शड़ अलिमदा कि लिए मौका जख्मा फर्माई और फक की लिए कदा आमते हैं इवान मुहम्म्मद ओटी ऩी रसल मोह वंजम पत्पान क्राया पтесьOS लाहे used to क्या ए लगला हैंछाली हर्ण इध्र बुम एन्सलो हैं करवो कि अर qua अमसले ओाला को इला हिख आलाव हन स्बगवें क्छि कैसि एि उर्सुाना झालाव महांदल वे उल्हां का रिले का डिलতान हैbelsोना झालत मिन गल कर दोदी कि अ स hellis अड़ों शीब रहा स्ब्सांने अब बाल माईब धोर में करता से जीश वार सौर वा니न ना म掌ाल माई आतना अतना हम एल स्थार में ऑार्वों में iç आतना छीिनि व दे रदित लहत्तना आमेर, काबिने, सदेहतराम, उलमाए किराम, असातीन, इल्म उफदल, ये स्टेज पर बैठे हुए बहुती मुबचल, फुजलाई, इजाम, और मेरे महतरम दोस्तों, और बुजर्गों, और कमरे में, या कोई और चगा पड़ते में बैठ कर सुनने वाली माएं, बेहनियां बेटियां, हम सबसे पहले नियत करें, जो सुनेंगे, अमल करेंगे इंशाए, करेंगे अमल करेंगे इंशाए, ये मेरा इस तरफ आना बहुत मरतबा हुआ, कोलापूल की तरफ जाना, और तालताओं की तरफ जाना, इच्छल खरेंजी की तरफ जाना, लेकिन प्रॉपर एमल में पहले मरत आभा है, तो सबसे पहले यह बात पक्की कर ले कै आप लोग नारजु तो नहींगे? नहीं नाराज तो नहींगे? ने होंगे तो क्या करेंगे? कुछ नहीं करो है इसलिए पहले वादा पकचा करो, वह बैसे लिद्या आप करेंगे 194 यह रिजा और और अमल करेंगी आप पूरे विजमे को एक बात कहे दो कि अगर मैं और आप इरादा कर रई? आजी इस वक्त प्रभी अलए महिने में रिया रदा करें कि हम सुनेंगे और अमल करेंगा ऐने दो काम का इरादा करना नमर एक सुनना और नमर दो आमल करना اللہ تعالیٰ آسمانوں پر فرماتے میرا بندہ دو کام तू कर ले बो दो काम तू कर ले एक सुनना और एक अमल करना اللہ تعالیٰ फर्माते मैं दो इनाम के फैसले करूँगा बोलो स्बहानला اللہ फर्माते मैं दो इनामों के फैसले करूँगा पहला इनाम यह होगा तू चाहेगा या न चाहेगा मौत के वक्लमा नसीब कर दूँगा और दूसरा फैसला यह होगा कि बगर इसाब किताब के जन्नत में पहुचा दूँगा तो मेरे प्यारो हमको दो काम करना है और आज पक्का करना है मेरे काम ने इन्शाला एक काम बो आवाद नहीं आरी आप लोगों की एक काम सुनना दूसरा काम यह मारे मौना यूसुफ साथ बैठे हुए है मेरे बहुत ही त्यारे है और इन्हीं की मेहनत पर में यहां बेदाम पहुचा हूँ और यह पंदरा साल तक बेदाम में रहे तो इनको मालूम है कि जब हम बोलते हैं तो बयान नहीं बोलो बयान नहीं तकरीद नहीं यह सिर्फ एक सबक है जो मुझे भी याद करना है आपको भी याद करना है इसलिए मैं भी बोलूगा और आप भी फिर चुपो गए आपको या कोई प्रॉब्लम तो नहीं, आपके बीवियों ने जबर्दस से धक्य मारके तो नहीं दे जा ना, आपको, इसा मू लटका के काई को बैठा, भी तुम्हें शुरू कर रहा हो ना, फूरा बजमा बोले ना, सबसे पहला काम सुनना, आवास से बोलो, सबसे पहला काम, दू काम करना है, एक सुनने का, और दूसरा अमल करने का, अल्ला फर्माते, जिनको यादो मेरे साथ में पढ़ना, पारा नमबर तीस, बोड़ो पारा नमबर, या लगा ने फर्माया, अल्दीन यस्तभिवावन वाल ओना, फयत्तभिवावन अहसना, उला, इक अल्ल्दीन अद आज पुर्माते प्यारे प्यारे मेरे बंदे और बंदिया आज पुर्ण हदीस सुनेंगे बुलो इंशाल्ला फिर अमारे दो काम होंगे एक सुनना और एक अमल करना अल्ला फुर्माते उलाई प्यारे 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 मेरे बंदे अगर तुने दो काम कर लिये एक सुनना और एक अमल करना अज़ बेर आखे में आसमानों पर हिदायत का फैसला करूंगा बोलो स्भवानला एक सहाबी आए अला की रसूल मेरे मादा बाप पर कुर्वान हिदायत का क्या मतलब है हमारे निभी ये पाक सल्ला अली हिशनीम ने फर्माया हिदायत का मतलब नंबर एक तु चाहएगा या ना चाहएगा अल्ला मौत के वगत कलमा नसीब करेगा नंबर दो बगर हिसाब किताब के जन्नत का फैसला करेगा बोलो सुभानलब तो आज बेलगावाले पका इरादा कलमा लेके जाएगे निशाला और जन्नत का भी फैसला करवाएगे निशाला जन्नत में तो जाना ही रोगाएगा ने जाना है ने बात करना हूँ यह उल्मा मेरे मुखाटब नहीं यह तो मैं स्क्रेट पर चाहएगे यह उल्मा को देखा तो मेरा दिल धार करके जटका मारा के यह क्या मामला एल्पोर्ट पर भी बार आया तो उल्मा कराम है इतने कि मैं खुद परेशान हो गया कि क्या कहूं और क्या हूं इन से तो कि यह मैं जानता हूँ यह जिन्न उल्मा कराम है न यह इल्म का मैदान हो आमल का मैदान हो तक्वा का मैदान हो परेज़गारी का मैदानों, लिखने का मैदानों, बोलने का मैदानों, यह हमसे बहुत आगे हैं, बस अल्ला इन उल्लमा के नक्षे कदब हमको चलने के तौफीक अता फरमाएं, तो मिले उल्लमा से बाते लेकर ना, आप से करना है, और कितना आसान सवाल पूछा, मैंने साथ में जाना है, सबको जाना है, सबको जाना है, सबको जाना है, माशाला है, मेरे को भी जाना है, मेरे को भी जाना है, मौना यूसुफ आपको, मौना यूसुफ तो बहुत जोर की गर्दन ही लाएं, सबको जाना है, खैर आल्ला ताला हम सबको जन्नत में आला मकामता फर प्यारा मैना, इतना प्यारा मैना, इसी मैने में हमारे नभी का आना भी है, और बो हमारे नभी का आना भी है, और बो हमारे नभी का जाना भी है, और अल्ला की खसम हमारे नभी का आना भी मुबारक, साथ में बो जाना भी है, हमारे नभी का आना भी मुबारक, हमारे नभी आ आए थमीन के रिखत आई तो अुछाने को अॉछां और निंवारत आई और चाना इतना मुआरक के घए तो जमीन की नीचे बरकत के समंदर बहाद प्लेभी असाम का झाल हां मुझा ऐा नॉए वाल्ह नि ओ भादी को मुझेशाय ऐपने समय तेलहां कितने प्यारस अ Paolo कितने बियार से मांि होना थुट 141 कि ऑला था। आचमारण मेरा रचिता महिना अंसा महिना? गुलिशता महिना मेरे प्यारो मैं जो बहुत पते की बाद पर आ रहा हूँ आजकल हमारे ये मुल्क में हमारा अपना हिंतुस्तान हमारा अपना वतन हमारा अपना भारत महान लेकिन मेरे प्यारो ये जमीन के हालात आजकल अच्छे ने हैं सही कह रहा हूँ भलत कह रहा हूँ हमारा कारोबार के लाइम से देखो तो हम काफी पीछे हो गए, पहले बहुत आगे थे कारोबार के लाइम में पीछे हो गए, वो एक मंडी का जमान आया, एक एकोनॉमिकल प्रॉब्लम हमारी जिंदगी में आया, तो हम जमीन के अइतबार से हो, और किसी को सब वे डर लगा है, सच बताने डर लगा है, क्या अभी दिसंबर में क्या होगा, 2020 में क्या होगा, एक गिरी में डर लगता रहता है, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, मतलब जमीन के हालाद अच्छे, और आसमान के हालाद की भीड़बे है, और वो करने वाला कौन, वे जमीन आसमान को संभाने वाला कौन, आपने देख बिहार के बारे में सुना, नियू बंबई के बारे में सुना, इतने आख़एग, उँटना तुफान हजारों के घर बर्मार्बज हो गए, हजारों धुन्या से खितम हो गए, मालूम नहीं कितनों को कल्बा बहुएं कितनी लाशे पानी में बैढ गए गए, कितनों को कफड़ नसीब नहुआ, कितनों को कबर नसीब नहुई, मेरे प्यारो, जहां पानी की जरुवत नहीं थी, वहां पानी का तूफान आया, और जहां पानी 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 लोग पुकारते थे, बोलो वहां पानी, तो आसमान का क और जमीन का त्यवर भी इसका सीधा मतलब है बें कुछ बहाना करने की जरुवत नहीं है हमारा अलवा हमसे नाजा सकता है साथ में बोलो ना हमारा अल्ला, बाकी और क्या है? आज एक अजीब वगरीब चीज है, अजीब वगरीब पाले हमारे महुना तल्वीर पाले है, अगा मुथिस अफ्दर रए इधर आ जाए, मुझे सिर्फ हमारे प्यारे बच्छे हैं तो, मुझे सिर्फ इतना बताना कि प्रॉब्लम आया, उसको कोई भी जाकर पुछेगा, ये प्रॉब्लम क्यों है, जाएगा, क्या है नोट बंदी हुई ने उसके पाद प्रॉब्लम शुरू है, और कुछ लोग थोड़ा ट्रेक बदलते हैं, क्या नोट बंदी हुई फिर हमारी गारी के दाइम पर आ गई, ल सार जादू के फुर्षक में बिल्काम आगे, और कि दिए लोग क्या गाराना आप हमारे गर में आकर तो देखो, क्या होता, मुलाना एक बर गर में आकर तो देखो रहाट को सो जाओ ना, आवाज आती है, ठाक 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 ऐसी आवाज आती।, कोई धर से जाता, कोई उदर मतलब सारे जिना फुर सथ में हमारे वेर में आए दूनार के हैं बलो कोई बुलने को तयार हलाके सही वजा यहीrijk है जो ल्ला हम से नाराश है, हमारे गुना हो की वजा से, तो चलो मेरे प्यारों, ये रबी औ उल महीना है, हम सब मिल कर तधरें, इरादा करें, कि कुछ अमल करेंगे इंशालध। नहीं सारा मजबार बोलेंड़ीन, आमल करेंगे इंशालध। اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق अदा फरमाए मेरे प्यारों वो ये बात बिलकुल यकीनी है यकीनी है कि अगर आज हम कुरान हदीश की रोश्टी में आगे बढ़े क्योंकि आपको मालो मैं बाई जमीन को संभालने वाला कौन? आल्ला आस्मान को संभालने वाला कौन? आल्ला हम में से कोई जमीन अल्ला ताला खुझ हमको पूचते है मेरा बंदा तु जमीन बना सकता है? पैदा कर सकता है? तो ने बोलो ना हम लोग जमीन पैदा कर सकते हैं पूरा मजमा साथ में बोले पैदा कर सकते हैं इसी ने बेरगा में जमीन पैदा की? ले हम तो एक एक ट्राट के वास्ते लड़ते हैं। जिसने जमीन को तुमारे बिचोना बना दिया, बोलो ना जमीन बनाने वाला कौन, साथ में बोलो ना जमीन बनाने वाला कौन, आस्मानों को च्छच बनाने वाला कौन, आस्मानों से पानी उतारने वाला कौन, उतारे तो कोई रोक नहीं सकता, बोलो किसी ये अंदर oleins जिम्क नहीं के आस्मान से पानी तो रोके, ये सब कुछ औरने घर लेवाला कौन? तो मेरे प्यारों अजूसी अल्ला के बन जावे हम लोगा तो सारा मामला ही फटम हो जावे मैं कसम खाकर कहता हूँ खुलमा एकराम बयान करते है पुरान पाक और हदीस की रोशनी में कि इस वक्त हमारी उम्मत तीन काम पर आ जावे दूआ करो मैं पूरी बात पर पहुँच जाओ कितने काम पर आ जावे तीन काम पर आ जावे अल्ला हमारी जिन्नतों को फिर इज्जतों में बदल देगा इंशाला अल्ला हमारी जितुस्तान का नक्षा बदल देगा बो इंशाला अल्ला आसिदों के हसद से बोकी जो ना मुम्किन को भी मुम्किन बना देता है बमना डेता है सब कुछ करनेड़र मेंiblical कॉन राइंगा प्यारा इपियार आ प्यारा आल्ला। जो चाहे वो फड़ सता है। हाँ बोंगो जो चाहे वो में वाकिवा आपको लेके जा रहा हूँ, हदरत मुसा अले कि जलती गुर्फ सिल्डियों का वाग दिया। जो साथ में वहोलों नहीं किसे बात करते थे? रजिवियम्दी यह हमारे बेटे मुफ्ती तर्वीर सामने बैठे हैं, बहुत करीब है, मेरे बहुत करीब है, मुणा यूसुफ साथ मेरे बहुत करीब है. लेकिन अल्ला ताला फर्माते है जब पेगंबर मुसा पहार पर आते थे अल्ला फर्माते है मेरी बाते इतनी करीब होती इतनी करीब होती इतनी करीब होती जैसा कोई किसी के कान में चुपके चुपके बाते करता अल्ला फर्माते मैं मेरे पेगंबर मुसा के साथ ऐसे ही बाते करता, बोलो उसका अब लिए, पुरी बात कुरान में लिखी हुए है, पारा नंबर 16, बोलो पारा नंबर, जिनको यादो मेरे साथ में पड़े न, बोलो न, पारा नंबर, बो वोकरमना हुन जीया अल्ला तबारभ वटना फर्माते कोई तो मीरे पर Mia Records मुसा की शान को देखे आल्ला फर्माते हमने करीब किया परिभी किया, गैरीब किया इतना करीब कर दिया जैसे कोई किसी के कान में चुपके चुपके प्यार भरी बाते करे अल्ला भी हदरत मुसा से बाते करे हदरत मुसा कोई दूर पर जाए बोलो ना बात करने वाला को हो नुए एक दिन हदरत मुसा पाढ़ पर जाए को है दूर को याने पहाँ उस पाढ़ पर जाए हदरत मुसा रोने लगे कभी रोती नहीं इतना ठ्थमार मुसा एंची आध Play अव मुसास आज़ पूछा मुसास एज रूना relaxing यह जो पॉरत मुसा ने पुछा आख की मालू में नहीं पुरें? चाहिकि जो रोता है नहीं हुरता है व्युमेरी तुम्तटमारी सबस्क्राइब नहीं क्यों की रोहता है तो हदर मुसा ने फर्माया अल्ला वो जो फिरॉन है ले फिरॉन अब बहुत जुम करता है बहुत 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 हद कर दी उतने जुम में इतना जुम करता है हदर मुसा ने रोते रोते का इतना जुम करता है हमारे मर्दों को गतल कर देता है हमारी मा, बेड़े, बेटियों की इज़तों पर हमला करता है हमारे चोटे-चोटे बच्चों को मा के सामने जबा कर देता है ए अल्ला कब तक इसका जुन जमीन पर चलेगा ए अल्ला हम तो तेरी अबादत करते है तुझे अपना माबुद मानते है हम भी इंसाने और फिरों भी इंसाने लेकिन ऐसा ऐसा शेतान इंसान ऐसा जलाद इंसान जो जवानों को खतल कर दे हमारी मा, बेड़े, बेटियों की इज़तों के खमला करे हमारे चोटे-चोटे बच्चों को मा के सामने खतल करे या Allah, कुछ तो मदद कर ले Allah क्या फर्माते है मुसा जा पहाड से नीचे जाओ पूरी तुमारी कौम जिन पे जुम होता है, ना उनको जुमा करो अधर्थ मुसा की कौम का नाम बनू इसराहिल बलो अधर्थ मुसा लिए भूम का नाम बनू इसराहिल एक लाग से ज़ादा कुछ लोग 17,000, 18,000 एक लाग से ज़ादा तो अधर मुसाली स.ब बल्ला फर्माते जाओ पार्ड के निचे जाओ अपनी कौम को जबाता हो एक लाग से ज़ादा और रात जो मैं नक्षा बताता हूँ उस नक्षे पर चलो तुम इधर हो जाओगे से उसर कर आए ना अधर मुसाली स.ब थोड़ी दिर में फिर पहाड पर अल्ला तबार्फ बताला पूछे अब क्या हुआ का अल्ला ये सब को जमा करना कोई आसान धोड़ी ता मैं अल्ला कुछ टाहिए तू तो फर्मा का भी जमा कर लो रात और रात निकल जाओ इसमें मर मुसा जाओ, जमा करो, इन सब को बुलाना तुम्हारा काम होगा, सब को जमा कराना मेरा काम होगा, बोलह सब, आपको मानूने ये 15 अद्मी की जमाद तैयार करना हो तो मुश्किल हो जाता है, यह एत लाग से जादा को जमा करना है, मर्द और और बच्चों को, जानवरों क को सवारियों को कपड़े बड़तन लट्थे वट्थे जमा करना हूँ लेकिन मुसान इसलातन का लग तुम से फुकारो आवाज दो अधर मुसा पहाड से उतरे फिर वखपस उपर पहाड पर तीसरी मर्तबा अल्ला ने पूझ अब क्या हुआ का अल्ला हम रातो रात निकल तो जाएंगे लेकिन हमें एक लाग से ज्यादा है कुछ लोग ये गनी से जाएंगे कुछ लोग वो गनी से जाएंगे कुछ लोग तीसरी गनी से जाएंगे और फिर उनकी पुली से चारो तरफ होगी अगर किसी पुलीस ने एक आप्मी को अब काम शुरू करो क्योंकि और अल्ला के जुना सुना ए मुसा कदम उठाना तुमारा कामे मन्जिल पर पुछाना मेरा कामे बिलो सुना और ये बात अल्ला ने सही कही कि जो आद देख सकता अल्ला उसको अंदा भी बना सकता है हांके नहीं बोलो ना बोलो लुटो नहीं अभ़दर मुसा आद दो सुना तो आ ससला होगा बूरी पुरी कौ्म जिस्का नाम कौ्म है पूलिस करी है और आप हमको वोई गली में ठके लोए हो, आप तो वो गली से जा रहे हो, हमको तो बिलकुल, अधर मुसा ले वोई जवाब दिया, जिस अल्ला ने आखे दिये, वोई अल्ला थोड़ी देर के लिए अंधा भी बना देगा, बना सुभाना ल्ला, सच बता हो, आखे देने वा कुण, तो अंधा बनाने वाला भी कुण, ठबढ़ो ने मेरे साथ में पढ़ो, आल्ला ने फरमाया, हमें सीजा और पूरा रास्ता बताने वाला कौहन अल्ला ही, पूरा मझमार साथ में बोले में हजरते मुसा आगे-आगे, और पनू इसराइल इनकी कौम, ठीज़े, अमानों मुआ, एक ऐसी धली आपने हैं, अब राइट में जाने का, या, अज़न मुसा वाँ खड़े हो ओने खड़े हो northern ऊफे बताना होुए, और मुस्त आखड़े हो पीनी जाने का, यह नहीं हे और प्रकशो आपाइल में बताना हैं, वा-पनूर पैड़े मारता होऊए, सौबसके सब घड़िया कर सामने अन्थमुसा आगे। एक लाग का बझवाम। मुसा का जाने कादे तो ... ... हमसाद का चाल हजज़र मुसा कहा तो मैं आपको कहा तो हमेरास्टा भोल गया ... फिस हम उने का, अब क्या करना ह। प्रिवस टंलो अपस पुई गारी थो ली ते कि यूर तन पहलती ना ा एक लाक से जादा का मज़ा था किसी के बस गोर्य होंगे किसी के बस कुर्णे होंगे तो किसी के बस चणने चरहने वाले बकरे मकरिया होगी और कितनी देरो न होगी कि सामने जेका कि जैसे धूर उन रहा है थोड़े जिन में पता चला तो फिरॉन अपने नश्कर के साथ आ रहा है फिरॉन अपने पूरे नश्कर के साथ और फिरॉन को जब पता चला होगा कि पूरी कौम चलिए तो नश्कर भी कित्या बढ़ा होगा अब पूरे हथियारों के साथ फिरॉन, अब पूरी कौम ने का मुसा हपचा करेंगे, क्योंकि फिर रिवस तन लेंगे तो दर्या, और वहां फिरॉन का, मतलब यहां भी मौत है, और वहां फिरॉन को है, भी इसी वक्त है, हम सको कतल कर दा लेगा, हमारी माँ बेलों को चोटे-चोटे बच्चों को मां की गोट के सामने, मां की आँठों के सामने उसे कतल कर देगा, तो मुसा हम अच्छे थे ना अपने घर में बढ़े थे, हमें क्यों लेकर आए यहां तक, सारी कौम ने चिला ना शुरू किया, हदर मुसा अलिए स्लाह ने गई स्लाह करो, व बोलो हमारा रास्ता देने वाला कौन है, हदर मुसा अलिए स्लाह ने रोए, आला में क्या करूं अल्ला, बच्छे अजा हाए यह वाल्ला, पिछे फिरोर्ण का लश्ता लिए, आगे पुरी कौम के लिए मौद है, पिछे पुरी कौम के लिए बेइज़्जदी है, अल्ला क्या करें, ऐल्ला की आवाज आई, ऑब आल्ला की शान финत ह्तित और आवाज आई मुसा हाथ में जोए ये। लिघ्जी सबंदर पेखो जोड से दंढ मरो तो बच्चे में इसलिबा इतना बडा दंडा है जो भी लखनी है ये तो पानी उड़े और क्या हो जाँ आल्ला है मैरे मुश्ता क्यों नहीं समझते क्यूंणी समझते यैय यी यै असा जो आपके हगे इमाना तुमारा काम होगा समंदर में गास्ता बनाना मेरा काम होगा हुआयसका حضर मुसा ऐस्त रिसencialर गया जाकर यू पूरी ताकत ली और उसके बार में जो समंदर पर मारा अल्ला ने बर्माया मुसा तुमने समंदर पर आसा रख दी है मैं बारा रास्ते बनाऊ रा, बारा रास्ते अर मुसा तुमने बताता हूँ के बारा रास्ते इसलिए बनाऊगा तुम जुतने लोगों को लेकर आया हो एक लाख से ज्यादा अज़र इनको तक्सीम करो, इनको डिवाई भी करो तो ये बाराख खांदान के लोगे अल्ला फर्माते आज ये मेरे महमाने हर एक के लिए अलग रास्ता में खुद बनाओंगा बोलो सुपानला अज़र नुसा ने उलकडी लिए और किस पर मारा मेरे प्यारो पुरान कहता अकल हैरान हो जाती पानी की दिवार खड़ी होगी बोलो सुपानला आपने सिमेंट की दिवार देखी होगी आपने मारवल की दिवार देखी होगी आपने इजों की दिवार देखी होगी आपने तक्ठरों की दिवार देखी होगी पानी ऐसा खड़ा हो गया इधर लास्ता बन गया फिर पानी खड़ा फिर लास्ता फिर लास्ता बारा लास्ते बन गए और मेरे दोस्तों रिवायतों में लिखा, हदरत मुसा पूरी कौम के साथ, सबारियों के साथ, जानवरों के साथ, बिस्तरों के साथ, और सबसामान के साथ, हदरत मुसा ये किनारे से वो किनारे तक चले गए, रिवायतों में लिखा, जिबने चलने वाले थे, सब्के पाउं के नीचे पानी था. मगर पाओं के उपर पानी का ख़त्रा भी नजर नहीं आएता था. समंदर में लखनी मांना तुम्हारा काम होगा रास्ता बनाना. आज हम में भी कहते हैं रास्ता बनाना. और यह पुरान में लिखाए पारा नंम्र उन्मीस. बुलो पारा नमबर? भाई हाफिज दो होंगे ने इन्शालला इसाथ में पढ़ो ना पारा नमबर? शालला ते फरमाया अप्नी आसा को समंदर पे मारे अन्ला फर्माते मैंने समंदर को चीर दिया मैंने समंदर को खोड़ दिया पानी की दिवारे बना दी और हटव पानी के दर्मियां में हमने रास्ता बना दिया ने पोरा मजम kaninform अध्रhem मुसा को पार कराने वाला कोहने, बनु इसराहिल की जिंदगी को बख्षने वाला कोहने. जब की जब कहीं हैं, जब आपको कहें रहा है, जब की जब की शर में आपको बख़ी, महांग है की जब किसे को बहुत बढूए जो हों में भूले है, घख रहा है, तो ऐस ही जब करेंगे, बख़ाए हैं। आपको मत उना, बिखारी बोलता है, ले हम एक बात कहों हूँ, अनॉऑ हम सब को डीखारी बोलता है, ले बोले ना, कोन अप्जक्शन उठाया और Makes In It Is Usi एफिए आए है या एयुए अनास अन्तुम फुकाराओं एलाओ ऒख्वाल्यो अल्गनीय छवारू लाय अल्गनीजिद अल्हारू तबारुप आळळा अबर्मादे तुम सक्षपकीर मांने वाले में ताता देने वाला हो, तुमसे बड़ा मांगने वाला, कोई नहीं मेरे से बड़ा देने वाला गुलर पीछे कौन आ रहा था? उसका दिमाफ तो बहुत हुचा कमभखत का, आकल कहता कि सब मेरी वजा से गुआ, चलो अपरे गोड़े डालो, सब ने समझाया भी मही अक्नी वजा से नहीं हुआ, ऐसे कुछ लोग होते, आपके बलगाम में होते हमारे बुजरत में ऐसे बहुत होते, क्या थे मोला ना, वह इसना बड़ा जग्रा होने वाला था, बोग पार्टी में इसना जग्रा होता, मार की ठोधी, तो मैं कुछा भाई बेजा क्यों नहीं हुआ, मैं गया है, सब समाधान हो गया, सब दिया हो गया, हाला कि कमभखत दढ़ाने अपना ये खुदी था, अल्ला हिफादत हमसा को मत रहुड़ने की ठाकत देने वाला कू् अल्ला, हम सब को सुनने की ठाकत देने वाला कू्न, ख लख़ां हो, अल्य Michae कि मेरी ब़ता सदास्था बना। मेरी बछा सदास्था बना। एंगोरे मुख ऑपा तक थपा तक थपा तक थपा तक रखेता। दोड़ा तक रहा renowned, समंदर के बीच में पहुंचा। अलला ने पानी को कह वापस आजिया। थे बोला वापस। एक चंद सेकंडों में आओद बिल्लाह बिन श्रीफ आदर रजीम बलो चंद सेकंडों में अल्ला ने फिरॉन के पूरे लश्कर को बर्बाद कर दिया फिरॉन बचा है और फिरॉन यहां पर पानी आगे यहां गले तक पानी आगे जो यहां पर पानी आया और फिरों समझा कि आप तो जाने का ताइब आगे अगे आप तो क्या कहता वालों है बैं अल्ला पर इमन ले आया और वो जो मुसा कहे रहा है वो हमारे पेगंबर वो नभी में उनका गुलाब